हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा है आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई लिखाई को लेकर एकदम व्यस्त होंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो आप सबको हैप्पी दिवाली और दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं आपके परिवार को भी और आपको भी श्री एजुकेटर यूट्यूब चैनल की ओर से दीपावली की, बड़ी दीपावली की ढेरों सारी शुभकामनाएं। देखिए दोस्तों, लेक्चर रिकॉर्ड किया जा रहा है और अभी धूमधाम से छोटी दिवाली भी मनाई जा रही है हमारे देश में। और दिवाली को लेकर ही हमारे आज के समाचार पत्र में दो विशेष एडिटोरियल भी आए हुए हैं। वैश्विक प्रकाश पर्व में बदलती दिवाली। देखिए, भारत और भारतवंशियों की उन्नति के साथ साथ अब उनसे जुड़ी हर चीज में विदेशियों की दिलचस्पी बढ़ने लगी है, क्योंकि आज के टाइम में मेरे प्यारे दोस्तों, संसार के अंदर, पूरे विश्व के अंदर दीपावली को, दीपोत्सव को बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। न केवल भारत में, अलग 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 देशों के अंदर भी बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है, क्योंकि पूरी दुनिया में भारतवासी, जो हम भारतवासी ना, अपनी अमिट छाप छोड़ पा रहे हैं और अपनी संस्कृति का प्रचार कर पा रहे हैं। तो इसी को देखते हुए आज हम अपने इस प्यारे से एडिटोरियल और सेशन पर चर्चा करने वाले हैं, किस प्रकार भारत और भारतवंशियों की उन्नति के साथ साथ जो विदेशी हैं, विदेशी क्यों दिलचस्पी लेने लगे हैं, क्या कारण रहा है, तो इस पर आज हम अच्छे से चर्चा करने वाले हैं। शिवकांत शर्मा जी हैं जिन्होंने अपने उत्तम विचार प्रस्तुत किए हैं। और मेरे प्यारे दोस्तों, देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है जो कि हर साल 365 दिन होते हैं, लगभग प्रत्येक दिन 2 से 3 उत्सव भी मनाए जाते हैं हमारे प्यारे भारत में, क्योंकि हमारा जो प्यारा भारत है वो सांस्कृतिक और धार्मिक, जाति और राजनीतिक और क्षेत्रीय आधार पर विविधताओं से घिरा हुआ देश है। और यहाँ पर विविधताओं के साथ साथ अनेकता में एकता हमारे देश की प्यारी अनूठी विशेषता भी है। तो शुरू करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। सबसे पहले स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Shri educators पर। मैं विजय संगल आप सबके लिए लेके आता हूं प्रत्येक दिन सुबह 7 बजे न्यूज एडिटोरियल। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ये वाला उत्सव देखते, ये वाला एडिटोरियल देखते हैं शिवकांत शर्मा जी द्वारा, जो अपने उत्तम विचारों के माध्यम से हमारे तक अपनी बात पहुंचाई है और इनके माध्यम से हमारे नए विचार बनकर आएंगे और हमें पॉजिटिव और नकारात्मक पक्ष दोनों देखने को अवसर मिलेगा। तो देखिए, गीता में उल्लेख किया गया है, यदा चरित्र श्रेष्ठ स्थित देवतरो जना स यत प्राणायाम कुरुते लोक स्थित स्थित दनुवर्तते। आज के संदर्भ में इसका जो आशय है दोस्तों, इसका आशय यह होगा कि सामान्य लोग जो हैं समाज के श्रेष्ठ या सफल लोगों के आचरण का अनुकरण करते हैं। और भारतीय सिनेमा के जो महानायक हैं अमिताभ बच्चन जी ने भी एक बार भारतीय खान पान, वेशभूषा, वार त्योहार और मनोरंजन की विदेश में बढ़ती लोकप्रियता पर चर्चा करते हुए कहा था, जब समाज उन्नति करने लगता है तो उसकी हर चीज फैशन में आने लगती है। कहने का मतलब जब समाज उन्नति की ओर बढ़ता है तो उसकी हर एक चीज क्या होता है, हर एक चीज फैशन के तौर तरीकों में आने लगती है। तो यही हमारे बच्चन साहब जी ने भी कही थी। और भारत और भारतवंशियों की जो उन्नति के साथ साथ अब उनसे जुड़ी हर चीज में विदेशियों की दिलचस्पी भी बढ़ने लगी है, वह फैशन बनने लगा है। भारत का जो त्योहार है दीपावली भी इसका अपवाद नहीं रहा। आज से 40-50 साल पहले यूरोप और अमेरिका में लोग दीपावली के दिन घरों के बाहर सजाए जाने वाले दियों और रंगोलियों को कौतूहल भरी निगाहों के साथ देखा करते थे। वे आज न केवल उसे देखकर खुश होते हैं बल्कि अपने घरों को भी सजाने लगे। देखिए ये जो दीपावली का उत्सव है ना मेरे प्यारे दोस्तों, इसके इसके माध्यम से ये ना हमारे भारत का सबसे बड़ा पर्व है। और इस पर्व के अंदर हम क्या करते हैं, सभी भारतवासी अपने घरों की सफाई करते हैं सबसे बढ़िया, और अपने घरों को बहुत ही हर्षोल्लास से सजाने का प्रयास करते हैं। इसमें यहाँ तक कि मैं भी, है ना, दीपावली जो है क्रिसमस के बाद दुनिया का सबसे लोकप्रिय और कारोबारी त्योहार बन चुका है। Malaysia, Singapore, Sri Lanka, Nepal, Mauritius जैसे देशों में बहुत पहले से ही दीपावली के दिन सार्वजनिक अवकाश रहता आया था। लेकिन अब जो है भारतवंशियों के बढ़ते प्रभाव के कारण अमेरिका के पेंसिल्वेनिया और न्यूयॉर्क जैसे राज्यों और यूरोप के पब्लिक स्कूलों में भी दीपावली के दिन अवकाश होने लगा है। जब से पूर्व राष्ट्रपति ओबामा जी ने दीपावली के पर्व के दौरान भारत की यात्रा के पश्चात 2009 से व्हाइट हाउस में दीपावली का उत्सव मनाने का शुरुआत की थी, तब से अमेरिका के आम प्रभावशाली लोगों और शहरों में इस पर्व की लोकप्रियता से तेजी से बढ़ी है। देखिए क्या होता है, हम एक दूसरे के पर्व को, हमारा जो प्यारा भारत है एक दूसरे की संस्कृति को अपनाता है, साथ ही एक दूसरे के उत्सव में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता है। हिंदू भाई ईद पर और मुस्लिम भाई दीपावली पर। ऐसे ही मेरे प्यारे दोस्तों हमारे देश की जो अनूठी विशेषता है, अनेकता में एकता हमारे देश की बड़ी अच्छी सी विशेषता है। राष्ट्रपति जो है बाइडन के प्रशासन में 130 से अधिक भारतवंशियों महत्वपूर्ण पदों पर काम करते हैं और इसलिए अब व्हाइट हाउस पर हर साल भव्य दीपावली पार्टी होने लगी है। इस वर्ष तो उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने अलग से दीपावली पार्टी की है और विदेश मंत्री जो हैं विल्किन ने राजनयिकों के लिए विदेश विभाग में दीपावली की पार्टी रखी है। अमेरिका की फिल्म नगरी हॉलीवुड में अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा और यूट्यूबर लिली सिंह की दीपावली पार्टी अभी चर्चा की विषय रही है। अमेरिका की दिग्गज बहुराष्ट्रीय कंपनियों के प्रमुख भारतवंशी होने के कारण कारोबारी जगत में भी क्रिसमस पार्टियों की तरह ही दीपावली पार्टियां होने लगी हैं। उनके अलावा न्यूयॉर्क के टाइम स्क्वायर में हर साल आम लोगों के दीपावली दीपावली पर रंगारंग कार्यक्रम होते रहे हैं। देखिए जो ये फेस्टिवल होते हैं मेरे प्यारे दोस्तों हमारे, इससे क्या होता है कि हम आ, क्या होता है, जो मार्केट होती है ना, मार्केट मार्केट में इकोनॉमी बैलेंस बना रहता है, उतार चढ़ाव नहीं आ पाता जल्दी से, मतलब कि चढ़ाव चढ़ाव रहता है। देखिए हर त्योहार पर बिक्री होगी, डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी सप्लाई होगी, सप्लाई होगी तो जाहिर सी बात है प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो किसान को किसान की लागत मिल पाएगी, मजदूर को मजदूर की लागत मिल पाएगी। यहाँ तक कि जो अर्थव्यवस्था का एक चक्र है वो सुचारू रूप से चल पाता है एक फेस्टिवल की वजह से। देखिए आप ही खुद ही देख लीजिए, जैसे दीपावली पर्व है हमारे प्यारे भारत का, उसके माध्यम से कितनों को रोजगार प्राप्त होता है। यहाँ तक कि अदर कंट्रीज को भी हमारे प्यारे भारत से दीपावली के पर्व पे रोजगार प्राप्त होता है। जैसे चाइनीज की लड़िया लड़ियाँ होती हैं, है ना, कंटेंट मतलब कि चाइनीज का जो मटेरियल होता है, चाइनीज मटेरियल वो सारा भारत में डंप कर दिया जाता है और भारत में आके वो अच्छा खासा चलता भी है। अब तो मेड इन इंडिया, जब से made in India, make in India startup pro, project लगाए गए हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा, गवर्नमेंट द्वारा, तब से अपने भारत में भी मेक इन इंडिया प्रोडक्ट अच्छे से ग्रो करने लगा है। और देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, इससे ना इकोनॉमी बड़े ही अच्छे से सुचारू रूप से चल पाती है। देखिए और मेला लगता है, मतलब मेले भी लगते हैं, बाजार खचाखच भरे रहते हैं। ऐसे ही आयोजन Chicago, San Francisco, Los Angeles और ह्यूस्टन में भी होते हैं। और इन पार्टियों और रंगारंग कार्यक्रमों में भारतवंशियों के अलावा अलावा बड़ी संख्या में स्थानीय लोग भी भाग लेते हैं। दीपावली की निरंतर बढ़ती लोकप्रियता को देखते हुए अमेरिकी हिंदू फाउंडेशन अक्टूबर के महीने को ही हिंदू हेरिटेज माह घोषित कराने की कोशिश कर रहा है। मतलब कि अमेरिकी हिंदू फाउंडेशन जो है अक्टूबर के महीने को ही हिंदू हेरिटेज माह, मतलब कि स्पेशल अलग से क्या कर रहा है, हिंदू हेर फाउंडेशन अक्टूबर के महीने को ही हिंदू हेरिटेज माह घोषित कराने की कोशिश कर रहा है। देखिए, इसमें ना लगातार पाँच दिन छुट्टी पड़ती है और बच्चों को तो अच्छे से आनंद आता है छुट्टी मनाने में, क्योंकि यह महीना महात्मा गांधी जी और लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती से शुरू होता है और दुर्गा पूजा, दशहरा, दीपावली ये तीनों बड़े पर्व भी इसी अवसर पर मनाए जाते हैं। तो अमेरिका और कनाडा में दीपावली को सार्वजनिक अवकाश घोषित कराने का प्रयास चल रहा है। अमेरिका की तरह ही ब्रिटेन में भी दीपावली की लोकप्रियता तेजी से बढ़ रही है और यहाँ इंग्लैंड के उत्तरी शहर लेस्टर के जौहरी बाजार की दीपावली सबसे भव्य होती है। पूरे बाजार को रंग बिरंगी रोशनियों, रंगोलियों और दियों से सजाया जाता है। क्रिसमस कैरल की तरह रामायण के प्रसंगों पर नृत्य नाटिकाएं खेली जाती हैं और मेरे प्यारे दोस्तों शोभा यात्राएं निकाली जाती है। लंदन के ऐतिहासिक ट्रेफा ट्रेफालगर स्क्वायर में भी हर साल दीपावली पर एक रंगारंग कार्यक्रम आयोजित होता है और मेला लगता है, जिसे देखने 25 से तीस हजार लोग आते भी हैं। पूर्व प्रधानमंत्री जो ऋषि सुनक ने व्हाइट हाउस की तरह ही प्रधानमंत्री निवास टेन डाउनिंग स्ट्रीट में दीपावली मनाने की जो परंपरा शुरू की थी, उसे लेबर प्रधानमंत्री सर कीयर स्टार्मर ने भी जारी रखी है। देखिए, जो ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री चुनकर आए हैं, कौन है? लेबर पार्टी के हैं सर कीयर स्टार्मर। तो क्वेश्चन बन जाएगा कि वर्तमान समय में ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन है और कौन सी पार्टी से है? तो लेबर पार्टी से है और सर कीयर स्टार्मर है। अमेरिका ब्रिटेन के पश्चात दीपावली की सबसे बड़ी धूम संयुक्त अरब अमीरात में देखने को मिलती है। दक्षिण अफ्रीका में जोहान्स जोहानिसबर्ग का गोतेंग दीपावली उत्सव प्रसिद्ध है, लेकिन दीपावली की असली धूम डरबन में देखने को मिलती है, जहां भारतवंशी बड़ी संख्या में रहते हैं, इसलिए वहां दीपावली पर भी छुट्टी डाली जाती है। ऑस्ट्रेलिया में सिडनी के क्रिकेट मैदान हो, होबर्ट के फ्रैंकलिन स्क्वायर हो और विक्टोरिया के विलेज ग्रीन के दीपावली उत्सव देखने लायक होते हैं। मलेशिया में दीपावली पर आतिशबाजी नहीं की जाती, इसलिए उसे हरी दीपावली कहते हैं। इसी तरह थाईलैंड में दियों की जगह केले के पत्ते के दोने में मोमबत्तियां रखकर पानी में बहाई जाती हैं। असल में दीपावली की बढ़ती लोकप्रियता के कारण भारत और भारतवंशियों के बढ़ते प्रभाव से अधिक उसका समय और सार्वभौम अपील है। अंधकार पर प्रकाश की विजय का यह जो पर्व है, क्रिसमस से करीब दो महीने पहले ऐसे समय आता है जब दिन छोटे होने लगते हैं, हवाएं सर्द होने हो जाती हैं और यूरोप में पड़े पेड़ नंगे हो जाते हैं। ऐसे समय प्रकाश का पर्व मनाना, नई चीजें, नए संकल्प लेना, कारोबार फैलाना सबको अच्छा लगता है। पश्चिम के देशों में क्रिसमस के कारोबार के इंतजार में नवंबर के मध्य से बाजारों और कारोबारों को रोशनी से सजा लिया जाता है। अब वही सजावट क्रिसमस से दो महीने पहले दीपावली से शुरू कर दी जाती है। आभूषणों, घड़ियों, कारों और मकानों से लेकर फैशन की सामग्री तक के कारोबार साल की एक चौथाई कमाई क्रिसमस पर किया करते थे। अब साल की लगभग आधी कमाई दीपावली से क्रिसमस के बीच की जाने लगी है। दुनिया के नामी जौहरी फैशन हाउस का कार निर्माता और फिल्म और गेम निर्माता अपने नए ब्रांड दिवाली पर निकालने लग गए हैं और उन्हें भारतवंशियों और भारत के मध्य से उच्च आय वर्ग के लोगों की क्रय शक्ति का एहसास है, इसलिए उनकी रुचि अरुचि का भी ध्यान रखने लगे हैं। दीपावली जो है क्रिसमस के पश्चात सबसे बड़ी कमाई देने वाला त्योहार बना बनता जा रहा है। अकेले भारत में दीपावली करीब पांच लाख करोड़ का कारोबार होता है। देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, जो ये दीपावली है अकेले भारत भारत में लगभग पांच लाख करोड़ का कारोबार होता है। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि दुनिया भर में कितना कारोबार होता होगा। ये तो अकेले भारत की बात कर रहा है दोस्तों। और इसी के माध्यम से विश्व के अंदर अंधकार को मिटाने का उत्सव भी है ये दीपावली, और वैश्विक प्रकाश में बदलती दीपावली। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आशा करता हूं कि आज का ये लेक्चर आपको भली भांति समझ में आया होगा और उत्सव जो है जीवन में ऊर्जा और उमंग का संचार करते हैं। ऐसी प्रकार ये जो हमारी दीपावली है मेरे प्यारे दोस्तों, ये श्री रामचंद्र जी के अयोध्या आगमन यानी घर आगमन, वनवास कंप्लीट कर अपने घर आगमन के उत्सव में मनाया गया था दीपोत्सव। दीपावली का मतलब है दीपोत्सव। इस दिन हमारे सभी भारतवासी सनातनी भाई बहन अपने घरों की साफ सफाई कर साज सज्जा करते हैं और मिठाइयाँ गले मिलते हैं, मिठाइयाँ बांटते हैं एक दूसरे को और बड़े ही प्यार से प्रेम पूर्वक लक्ष्मी जी का, गणेश जी का पूजन करते हैं और धूमधाम से पटाखे छोड़ते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी से निवेदन है, दीपावली अच्छे से मनाइएगा और अपने घर पर मोमबत्ती, झालरें, दीपोत्सव अच्छे से लगाइएगा। तो आप सभी को फिर से Shri Educators यूट्यूब चैनल की ओर से तहे दिल से दीपावली की ये प्रकाश पर्व की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में नए सेशन के साथ। बने रहिए Shri Educators यूट्यूब चैनल के साथ। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।